हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में, ठीक ना। तो आज हम पढ़ेंगे पार्ट थ्री अनुपात समानुपात का। पार्ट दो वीडियो आपको अपलोड किया जा चुका है, पार्ट वन और पार्ट टू, ठीक ना। तो अनुपात समानुपात के दो वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं, या फिर playlist बना हुआ है, आप playlist में जाकर C G maths craze C G maths entrance exam के नाम से आपका playlist बना हुआ है, ठीक ना, उसमें जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। तो आप छत्तीसगढ़ की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो महत्वपूर्ण है, ठीक ना। महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपको बिल्कुल बेसिक से आपका कराया जा रहा है टॉपिक, ठीक ना। तो ये तीसरा पार्ट है। यदि आप दो पार्ट नहीं देखे होंगे तो पहले जाकर पहले और दूसरे पार्ट को देख लीजिए। पहला पार्ट में आपको बेसिक बताया गया है, उसके बाद आपको वीडियो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक ना। क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन यहीं से शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पार्ट थ्री में हम क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट, ठीक ना। तो क्वेश्चन है हमारा, मैं यहाँ बोलूँगा मोबाइल से देख के आपको स्क्रीन पर दिखेगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन यहीं से चालू करते हैं। तो देखिए तेरह क्वेश्चन आपको पहले कराए जा चुके थे, ये था है अब चौदहवां क्वेश्चन आपके लिए, ठीक ना। तो चौदहवां क्वेश्चन है हमारा, चौबीस सौ तीस रुपए को, ठीक ना, चौबीस सौ तीस रुपए को ए बी तथा सी के बीच इस प्रकार बांटा गया कि ए बी एवं सी के हिस्से में से अगर पाँच रुपए, दस रुपए एवं पंद्रह रुपए ले ली जाए तो ए बी एंड सी और सी के बचे हिस्सों का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाता है। तो ए का हिस्सा क्या था? ध्यान से समझिए, आपके पास टोटल रुपए कितना दिया हुआ है। टोटल रुपए आपको बोला है चौबीस सौ तीस रुपए। क्या बोला है कि कुल रुपए है आपका चौबीस सौ तीस रुपए, है ना। उसमें बोल दिया आपका कि ए बी एवं सी के हिस्से का शेष क्या है। तीन लोग हैं आपके, ए बी और सी, तीन लोग हैं, है ना। इनका अनुपात दिया हुआ है तीन अनुपात चार अनुपात में आपका कितना है पांच, तीन अनुपात चार अनुपात पांच। लेकिन ये क्या है आपका शेष अनुपात है। कब शेष अनुपात है? जब ए बी व सी के हिस्से में से अगर पांच रुपए, दस रुपए और पंद्रह रुपए ले ली जाए, ठीक ना, तब ए बी और सी के हिस्से का अनुपात ए है, मतलब ये शेष अनुपात है, ठीक ना। और एक कुल रुपए है आपका, क्या है, एक कुल रुपए है और ये वाला शेष अनुपात है। तो इसमें से कितने रुपए निकाले जा रहे हैं उसको निकाल देते हैं हम। तो यहाँ से ध्यान से समझिए, देखिए आपको क्या बोल दिया कि ए बी व सी के हिस्से में से अगर पांच रुपए, दस रुपए, पंद्रह रुपए, कितना कितना, पांच रुपए, दस रुपए और पंद्रह रुपए, ये तीनों रुपए आपके निकाल दिए जा रहे हैं, ठीक ना। तब ये अनुपात आपका हो रहा है ना। तो शेष अनु शेष रुपए भी हम ले लेते हैं, शेष अनुपात, फिर हमको मान ज्ञात हो जाएगा, ठीक ना। तो देखिए जितने रुपए निकाल दिए गए हैं उतने रुपए को जोड़कर इसमें घटा दीजिए, तो आपका दस पांच पंद्रह और पंद्रह और पंद्रह तीस हो जाएगा आपका, मतलब चौबीस सौ तीस में आप तीस माइनस करेंगे तो आपका चौबीस सौ आ जाएगा, ठीक ना, चौबीस सौ रुपए। तो शेष रुपए आपका कितना हो जाएगा, शेष रुपए आपका हो जाएगा चौबीस सौ, ठीक। शेष अनुपात है, शेष रुपए है, ठीक ना। तो बस अभी इस अनुपात को जोड़ के एक का मान ज्ञात कर लेते हैं। तो देखिए तीनों अनुपात को जोड़ लेते हैं आपका, ठीक ना। तो चार तीन सात, सात पांच बारह, ऐसे ही हम करते हैं, आप पिछले वीडियो लोग में देख सकते हैं, ठीक ना। चार तीन सात, सात पांच बारह, अनुपात बारह टोटल हो गया। अनुपात बारह का मान कितना दिया हुआ है आपका चौबीस सौ, अनुपात बारह का मान कितना है चौबीस सौ, ठीक ना।
हमको क्या ज्ञात करना है आपका ए का हिस्सा, किसका हिस्सा ज्ञात करना है आपका, ए का हिस्सा ज्ञात करना है। ए का अनुपात कितना है, यहाँ देख सकते हैं आपका ए का अनु, ए का अनुपात कितना है, तीन अनुपात है, ठीक ना। मतलब अनुपात तीन का मान हमको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो बस यहाँ से आप चौबीस सौ कर दीजिए, बट्टे में इसको ले लाइए यहाँ, ठीक ना, बट्टे में, और गुणा में आप तीन कर दीजिए, क्योंकि अनुपात तीन का मान ज्ञात करना है, है ना। बस आप इसको हल कर लीजिए, आपका जो आएगा आंसर आएगा। या फिर ऐसे ना समझ आए आपको तो चलिए डिटेल से आपको एक बार बता देता हूँ, ठीक ना, फिर आपको बताता हूँ कैसे आप शॉर्टकट में भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आप क्या करेंगे, यहाँ से आपको अनुपात एक का मान ज्ञात कर लीजिए। तो अनुपात बारह का मान चौबीस सौ है, तो अनुपात एक का मान चौबीस सौ बट्टा बारह हो जाएगा। काट लीजिए इसको, बारह दूना चौबीस हो जाएगा और डबल जीरो हो जाएगा आपका, अनुपात एक का मान दो सौ हो जाएगा। अनुपात एक का मान कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा, ठीक ना। अब देखिए अनुपात तीन का मान, यहाँ ए का हिस्सा कितना है, अनुपात तीन, वो भी शेष हिस्सा, ठीक ना। तो अनुपात एक का मान दो सौ, तो अनुपात तीन का मान कितना हो जाएगा, दो सौ गुणा में तीन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपका छह सौ। छह सौ रुपए आपका क्या हो जाएगा, ध्यान से समझिए, यहाँ छह सौ रुपए आपका शेष बचा हुआ रुपए है। ए का क्या है, छह सौ रुपए शेष बचा हुआ रुपए, और ए के हिस्से से कितना रुपए निकाला जा रहा है, तो क्वेश्चन में आप पढ़िए कि ए के हिस्से से क्रमशः ए के हिस्से से पांच रुपए निकाला गया है। कितना निकाला गया है, पांच रुपए निकाला गया है। तो इसमें पांच जोड़ दीजिए, क्योंकि ए के ए का हिस्सा पूछा है, पहले का हिस्सा, ठीक ना। तो पांच रुपए निकाला गया है, उसको जोड़ लीजिए तो आपका छह सौ पांच रुपए हो जाएगा। कितना होगा, छह सौ पांच रुपए। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। मतलब ए का पहले हिस्सा कितना था, छह सौ पांच रुपए था, जिसमें पांच रुपए निकाल दिया गया है तो छह सौ हो गया था, ठीक। लेकिन पहले का हिस्सा पूछा है तो आपका दिया हुआ है, देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है छह सौ पांच, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा छह सौ पांच रुपए, ठीक ना। ए का हिस्सा कितना होगा, छह सौ पांच रुपए। तो ऐसे आपको हल करना है। देखिए यहाँ मैं आपको ये बता रहा था कि यहाँ से आप इसको नहीं नहीं करने के बजाय आपको यहाँ अनुपात बारह बराबर चौबीस सौ आया था यहाँ, ठीक ना। तो यहाँ आपको अनुपात तीन का मान ज्ञात करना है, तो डायरेक्ट आप चौबीस सौ कर दीजिए ऊपर में, इसको ले जाइए नीचे बट्टे में, उसके बाद तीन का मान ज्ञात करना है तो गुणा तीन कर लीजिए। यहाँ से आप डायरेक्ट काट सकते हैं। देखिए आप बारह एकम बारह, ठीक ना, बारह दूना चौबीस, यहाँ दो सौ हो गया, दो सौ गुणा तीन मतलब छह सौ, छह सौ रुपया आपका आ जाएगा अनुपात तीन का मान। उसमें आपको पांच रुपये और जोड़ना है, फिर छह सौ पांच वहां से भी आपका आंसर हो जाता है, ठीक ना। तो यही आपको बताना चाह रहा था, ठीक। तो चलिए आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, नहीं आया होगा तो आप पिछला वीडियो जाके बढ़िया से देख लीजिए, आपको समझ में आएगा। पहले आप बेसिक जानिए इसके बारे में, फिर अच्छे से समझ में आएगा, ठीक ना। चलिए देखते हैं अब अगला प्रश्न, ठीक। तो अगला प्रश्न है हमारा पंद्रहवां प्रश्न आपका। देखिए यदि P अनुपात अठारह समानुपात पांच अनुपात तीन हो तो P का मान क्या होगा। ये एकदम सरल प्रश्न है आपका। क्या बोल दिया, P अनुपात अठारह, पी अनुपात अठारह समानुपात आपका दिया हुआ है पांच अनुपात तीन, ठीक ना। पी अनुपात अठारह समानुपात पांच अनुपात तीन। इसको मैंने आपको बताया है कि इसको क्या पढ़ते हैं आपका समानुपात और इन दोनों को अनुपात। तो समानुपात का मतलब आपका क्या होता है, मैंने बताया है, समानुपात का मतलब होता है बराबर। इसको आप मतलब क्या होता है आपका बराबर। इसको बराबर नहीं करना चाहते तो डायरेक्ट हल कर लीजिए, बाहर बाहर का गुणा अंदर अंदर का गुणा, ठीक ना, फिर आपका मान ज्ञात हो जाएगा। देखिए पी गुणा थ्री कर लीजिए यहाँ, पी गुणा थ्री, उसके बाद समानुपात के जगह आपका बराबर, फिर अठारह गुणा पांच कर लीजिए यहाँ, ठीक ना। आपको मान ज्ञात करना है पी का, तो इधर थ्री को इधर ले जाइए आपका, तो इधर हो जाएगा आपका भाग में, इधर गुणा में है इधर भाग में हो जाएगा, काट लीजिए, छह तिया अठारह हो जाएगा यहाँ, छह पंचे तीस हो जाएगा। पी का मान कितना आ गया आपका तीस, ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीस, ठीक ना। पी का मान कितना हो गया तीस। तो एकदम इजी सवाल है ऐसे सवाल, ठीक ना। आपको बस करना कुछ नहीं है, बाहर बाहर का गुणा कर देना है, अंदर अंदर का गुणा, फिर आपका आंसर आ जाएगा, ठीक ना। अब अगला सवाल देख लेते हैं हम, ठीक। अगला सवाल है हमारा सोलहवां सवाल, आठ और बारह का तृतीयानुपाती क्या होगा? आठ और बारह का तृतीयानुपाती क्या होगा, ठीक। तो आपको एक सूत्र मैं बता देता हूं, आप याद कर लीजिए। एक सूत्र होता है बी स्क्वायर बराबर ए सी। क्या होता है? बी स्क्वायर बराबर ए सी, ये सूत्र है आपका। यहाँ बी का मतलब होता है मध्य पद, बी का मतलब क्या होता है मध्य पद, ए का मतलब होता है आपका प्रथम पद, ए का मतलब क्या होता है प्रथम पद, और सी का मतलब होता है आपका तृतीय पद, ठीक ना। सी का मतलब होता है तृतीय पद या तृतीयानुपाती पद। इसको प्रथम पद बोलते हैं, ए को, बी को बोलते हैं मध्य पद और सी को बोलते हैं तृतीय पद या तृतीयानुपाती पद या मध्यानुपाती पद, ठीक ना। तो ये सूत्र आप याद रखिएगा, जब भी आपके पास प्रथम और तृतीय दिए हो तो आप मध्य पद ज्ञात कर सकते हैं, और मध्य और तृतीय दिए हो तो प्रथम पद ज्ञात कर सकते हैं, ठीक ना। उसी प्रकार मध्य और तृतीय दिए हो तो प्रथम पद ज्ञात कर सकते हैं, और प्रथम और तृतीय दिए हो तो मध्य पद ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए आपका प्रश्न में क्या बोला है, आठ और बारह का तृतीयानुपाती ज्ञात कीजिए। क्या बोल दिया? तृतीयानुपाती ज्ञात कीजिए। तृतीयानुपाती मतलब तृतीय पद ज्ञात कीजिए। तीसरा पद ज्ञात करने के लिए दिया है, मतलब पहला और दूसरा पद दिया हुआ है, ठीक ना। तो पहला पद आपका कितना है? पहला पद है आपका आठ। देखिए पहला पद कितना है यहाँ आठ है, और मध्य पद कितना है आपका बारह है, ठीक ना। तो इस सूत्र में मान रख दीजिए बी स्क्वायर बराबर ए सी में, तो बी स्क्वायर के जगह आपका क्या हो जाएगा बारह का स्क्वायर बराबर ए के जगह आपका हो जाएगा आठ और सी के जगह सी का मान ज्ञात करना है, ठीक ना। बस आप इसको ले जाइए, बारह का स्क्वायर कितना होता है बारह बारह में एक सौ चौवालीस, ये इधर आ जाएगा आपका बट्टा में हो जाएगा आठ, यहाँ सी का मान जो भी आएगा वो हो जाएगा आपका आंसर। देखिए आठ एकम आठ, आठ एकम आठ हो गया, छह बचा आठ अठिया चौसठ, सी का मान कितना आ गया आपका अठारह, सी का मान कितना आ गया अठारह, तो ये आ गया आपका सी का मान और ये हो गया आपका आंसर, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है अठारह, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बस आप इस सूत्र को याद रखिए। आपका सवाल, ऐसे सवाल जब भी आपको कोई भी पद ज्ञात करने के लिए बोले, तीन पद में से दो पद दिए हों, एक पद ज्ञात करने के बोले, आपका तुरंत हल हो जाएगा, ठीक ना। तो ऐसे आपको इसको समझना है, ऐसे हल आपका आसानी से हो जाएगा।
आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न और सत्रहवां प्रश्न आपका, ठीक ना। सत्रहवां प्रश्न है आपका, देखिए तीन दशमलव छह, छह दशमलव नौ तथा ग्यारह दशमलव चार का चतुर्थानुपात ज्ञात कीजिए लगभग में, ठीक ना। अब फोर्थ प्रोपोर्शनल बोला जाए तो यहाँ आप समझिए कि चतुर्थानुपात बोला ना, यहाँ आप इस सूत्र को मत लगाइएगा जो मैं आपको यहाँ बता दिया, ठीक ना, बी स्क्वायर बराबर ए सी क्यों नहीं लगाना है उसको भी समझ लीजिए। यहाँ अपने को ये तीन पद दिया हुआ है, तीन दशमलव छह, ठीक ना, और चार छह दशमलव नौ और ग्यारह दशमलव चार, तीन पद दिया हुआ है, चौथा पद ज्ञात करना है। लेकिन यहाँ मात्र आपके पास दो पद दिए हों और तीसरा पद ज्ञात करना हो तब ये सूत्र लगता है, या तो ठीक ना, यहाँ मतलब तीसरा पद ज्ञात करने के लिए लगता है जब दो पद दिए हों, लेकिन यहाँ आपने को तीन पद दिया हुआ है, चौथा पद ज्ञात करना है, ठीक ना। तो ऐसे सूत्र आपके पास नहीं लगेगा, इसमें सूत्र कुछ नहीं लगेगा आपको। देखिए जो बताया गया है आपको अनुपात समानुपात में वही होगा आपका। देखिए क्या बोल दिया आपका, पहला पहला पद दे दिया हुआ है, ठीक ना, उसके बाद क्या दिया आपका, उसको अनुपात में डाल दीजिए छह दशमलव नौ, ठीक है। फिर जो तीसरा में दिया हुआ है उसको समानुपात में डालिए। आपको ज्ञात क्या करना है, चौथा पद ज्ञात करना है, ठीक ना। तो तीसरा में आपका दिया हुआ है ग्यारह दशमलव चार और चौथा पद आप मान लीजिए एक्स है, क्या हम मान सकते हैं कुछ भी, चौथा पद ज्ञात करना है अपने को। समझिए आप ध्यान से समझिए, यहाँ क्या बोल दिया आपका, तीन दशमलव छह, छह दशमलव नौ, ग्यारह दशमलव चार का चतुर्थानुपात ज्ञात कीजिए। मतलब प्रथम पद ये हो गया, उसके बाद आप अनुपात लगा दीजिए, सेकेंड पद हो गया, फिर तीसरे पद के बाद दूसरे पद के बाद समानुपात, फिर आपका तीसरा पद, फिर चौथा पद ज्ञात करना है। बस अब बाहर बाहर का गुणा कर दीजिए, अंदर अंदर का गुणा आपका आ जाएगा आंसर। देखिए क्या हो जाएगा, तीन दशमलव छह गुणा में एक्स हो जाएगा, उसके बाद बराबर कर दीजिए, फिर आपका हो जाएगा छह दशमलव नौ गुणा में ग्यारह दशमलव चार, ये हो जाएगा आपका। अब एक्स का मान ज्ञात करना है तो बस इसको पक्षांतर कर दीजिए, छह दशमलव नौ गुणा ग्यारह दशमलव चार, ठीक ना, बट्टे में आपका हो जाएगा तीन दशमलव छह, ठीक ना। अब देखिए इस दशमलव से दशमलव आपका कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद बारह तिया आपका कितना हो जाएगा, बारह तिया आपका हो जाएगा छत्तीस और तेईस तिया आपका हो जाएगा उनहत्तर, ठीक ना, बारह तिया छत्तीस, तेईस तिया उनहत्तर, और इसको काट लीजिए, छह दूना आपका बारह हो जाएगा, छह एक कम छह हो जाएगा, नौ छंग चौवन हो जाएगा, ठीक ना, छह कम छह बचा पाँच, नौ छंग चौवन आपका हो जाएगा, मतलब एक दशमलव नौ यहाँ आपका हो जाएगा, ठीक ना। अब इन दोनों को गुणा कर लीजिए आप, तो कितना हो जाएगा, उन्नीस तिया आपका संतावन हो जाएगा, पांच बचेगा, उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस पांच आपका हो जाएगा तिरालीस, ठीक ना। एक अंक के बाद दशमलव दशमलव बट्टे में आपका है दो, जैसे भी आप चाहें यहाँ काट सकते हैं, जैसे आपको आता होगा, ठीक ना, जल्दी काटने की कोशिश कीजिए। अब इसको भाग दे दीजिए आपका, दो एक कम दो, दो दूना चार हो जाएगा आपका, दो एक कम दो हो जाएगा, एक बचेगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, एक बचेगा, दो पंचे दस, ये हो जाएगा आपका इक्कीस दशमलव बयासी, इक्कीस दशमलव पचासी आठ पाँच, ठीक। लगभग यहाँ पूछा हुआ है तो लगभग आपका इक्कीस में आंसर किसमें दिया हुआ है, देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है आपका इक्कीस दशमलव नौ, क्या दिया हुआ है इक्कीस दशमलव नौ, ठीक ना। तो लगभग ये किसके हो जाएगा आपका इक्कीस दशमलव नौ के लगभग हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा आंसर इक्कीस दशमलव नौ, ठीक ना, ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर इक्कीस दशमलव नौ, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना। तो ऐसे आपको हल करना है।
ये था हमारा सत्रहवां प्रश्न, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। देखिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न और अठारहवां प्रश्न, ठीक। अठारहवां प्रश्न है हमारा, राम और श्याम के बीच, यहाँ ध्यान से आप देखिए, राम और श्याम के बीच धन राशि, ठीक ना, कुछ धन है, आठ अनुपात उन्नीस के अनुपात में विभाजित की जाती है। यदि श्याम को रुपए दो सौ सैंतालीस प्राप्त हुए तो राम को कितनी राशि प्राप्त हुई। यहाँ समझिए क्या बोल दिया आपका प्रश्न। प्रश्न बोला है राम और श्याम को, ठीक ना, कोई धन राशि है जिसको आठ अनुपात उन्नीस के अनुपात में विभाजित किया गया, किसको किसको, राम और श्याम को। तो राम को आर से दर्शा देता हूँ, श्याम को एस से दर्शा देता हूँ, ठीक ना। राम और श्याम हो गए, इनका अनुपात है आठ अनुपात उन्नीस, ठीक। राम और श्याम का अनुपात आठ अनुपात उन्नीस है धनराशि का। यदि श्याम को दो सौ सैंतालीस रुपए मिले, किसको, श्याम को दो सौ सैंतालीस रुपए आपको मिले, ठीक, श्याम को दो सौ सैंतालीस रुपए मिले तो राम को कितनी राशि प्राप्त हुई, राम को कितनी राशि प्राप्त हुई। देखिए यहाँ उन्नीस बराबर क्या है, यहाँ यही ना मतलब हुआ आपका, श्याम को दो सौ सैंतालीस रुपए मिले और श्याम का अनुपात है उन्नीस, तो अनुपात उन्नीस बराबर कितना आ गया आपका, दो सौ सैंतालीस रुपए। अनुपात उन्नीस बराबर जब दो सौ सैंतालीस रुपए आ गया तो अनुपात एक का मान ज्ञात कर लीजिए, दो सौ सैंतालीस बट्टे में उन्नीस करके आप मान ज्ञात कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस से कम उन्नीस हो जाएगा, यहाँ बचेगा पांच, तो उन्नीस दिया संतावन। अनुपात एक का मान कितना आ गया आपका, तेरह आ गया। अनुपात एक का मान तेरह आ गया। हमारे पास पूछा है राम को कितनी राशि प्राप्त हुई, तो राम को आठ अनुपात के बराबर राशि प्राप्त हुई है, आठ अनुपात के बराबर प्राप्त हुई है। अनुपात एक का मान तेरह आ गया तो अनुपात आठ का मान कितना हो जाएगा आपका, तेरह गुणा आठ हो जाएगा। अनुपात आठ का मान हो जाएगा तेरह, तेरह गुणा आठ, ठीक ना, तो तेरह अट्ठे आपका एक सौ चार होता है, तो एक सौ चार रुपये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक ना। राम को कितनी राशि प्राप्त होगी, एक सौ चार रुपए राशि प्राप्त होगी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है एक सौ चार रुपए, वो आपका option number D correct answer हो जाएगा, ठीक ना। इससे आप ज्ञात कर सकते हैं, डायरेक्ट भी आप इसको ज्ञात कर सकते हैं, अनुपात एक का नहीं ज्ञात करेंगे फिर भी चलेगा। देखिए अनुपात उन्नीस बराबर आपका दो सौ सैंतालीस रुपए था, अनुपात उन्नीस बराबर दो सौ सैंतालीस रुपए, अनुपात आठ का मान अपने को ज्ञात करना है तो यहाँ लिख दीजिए दो सौ सैंतालीस बट्टे में यहाँ उन्नीस कर दीजिए, मल्टीप्लाई गुणा में आठ कर दीजिए, इसको आप काट लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस से कम उन्नीस, बचा यहाँ पांच, तो उन्नीस दिया संतावन, तेरह अट्ठे एक सौ चार, ठीक। यहाँ से डायरेक्ट भी आपका आंसर आ जाएगा, डायरेक्ट करना चाहे तो जैसे भी आपको चाहे आप हल कर सकते हैं, ठीक ना। तो ये था अठारहवां प्रश्न, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। देखिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। आपको बता दूं वीडियो पूरा शुरू से अंत तक देखिए आप, यदि आपको अच्छा लगे तभी लाइक कीजिएगा, ठीक ना, और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पहले वीडियो शुरू से अंत तक आप जरूर देखिएगा, ठीक। अब हम देखते हैं उन्नीसवां प्रश्न। उन्नीसवां प्रश्न है हमारा तीन सौ पंचानवे रुपए को, ठीक ना, ए बी सी में इस प्रकार बांटा जाता है कि बी को ए से पच्चीस परसेंट अधिक तथा सी से बीस प्रतिशत अधिक प्राप्त होता है, तो ए का भाग होगा। ध्यान से रुपए देखिए यहाँ कितना टोटल रुपए है, कुल रुपए है हमारा तीन सौ पंचानवे रुपए। कितना है कुल, कुल आपका तीन सौ पंचानवे रुपए है, ठीक। इसको ए बी और सी में बांटा गया, ठीक ना, ए बी व सी में बांटा गया।
इस प्रकार बांटा गया कि बी से ए, बी को ए से 25 परसेंट अधिक, ठीक ना, बी को ए से, किसको, बी को ए से 25 परसेंट अधिक, ठीक ना। 25 परसेंट अधिक कहने का मतलब क्या हुआ, 25 परसेंट अधिक, इसको आप चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, पच्चीस बट्टा सौ लिखेंगे, प्रतिशत हटाएंगे तो प्रतिशत हटाते हैं तो बट्टे में सौ करते हैं ना। 25 परसेंट अधिक कहने का मतलब पच्चीस बट्टा सौ काट दीजिए तो आपका एक बट्टा चार, ठीक ना। 25 परसेंट का मतलब होता है एक बट्टा चार, और ये क्या मिला आपका, अधिक मिला, ठीक ना, 25 परसेंट अधिक मिला, अधिक मिला तो इसको इसमें जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा, चार हुए पांच, मतलब पांच बट्टा चार हो जाएगा, क्योंकि अधिक मिला है, अधिक मिला है तो जोड़ दीजिए, कम मिला है तो घटा दीजिए, कम मिलता तो चार में एक घटा देते तीन बट्टा चार हो जाता। पच्चीस परसेंट अधिक मिला है बी को तो जोड़ दे रहे हैं तो पांच बट्टा चार हो जाएगा, ठीक ना। तो बी अनुपात ए मतलब क्या हो गया आपका, पांच अनुपात चार ए हो गया। अब बट्टे का मतलब आपका अनुपात होता है, आपको पहले भी बताया गया है, बट्टे का मतलब क्या होता है, अनुपात होता है, ठीक ना। तो पांच बट्टा चार आ गया पच्चीस परसेंट का मतलब, ठीक ना, अधिक प्राप्त हुआ इसलिए पांच बट्टा चार, कम प्राप्त होता तीन बट्टा चार, ठीक ना, तो अधिक प्राप्त हुआ पांच बट्टा चार हो गया आपका, ठीक। मतलब कहने का मतलब है यदि बी को पांच रुपया मिला तो ए को चार रुपये मिला, ठीक ना, तो बी अनुपात ए का मान हो गया पांच अनुपात चार, ठीक ना। अब हम देख लेते हैं अगला आपका क्या बोला कि तथा सी से 20 परसेंट अधिक प्राप्त होता है, किसको, बी को ही, ठीक ना, बी को ही बोला जा रहा है कि सी से 20 परसेंट अधिक प्राप्त होता है, किससे, बी से, बी को सी से, ठीक ना, बी को सी से 20 परसेंट अधिक प्राप्त होता है, तो 20 परसेंट का मतलब आपका क्या हो जाएगा, एक बट्टा पांच हो जाएगा, जैसे अभी किए हैं वैसे ही करेंगे, बीस बट्टा सौ तो आपका एक बट्टा पांच हो जाएगा। अब एक बट्टा पांच हो जाएगा, ये क्या है आपका, अधिक प्राप्त हो रहा है, ठीक ना, बी को सी से 20 परसेंट अधिक प्राप्त हो रहा है, तो इसमें भी अधिक प्राप्त हो रहा है तो इसमें जोड़ दीजिए आप, तो पांच में एक जोड़ देंगे छह हो जाएगा, छह बट्टा पांच हो जाएगा, ठीक ना, अधिक प्राप्त हो रहा है मतलब छह बट्टा पांच हो जाएगा आपका, ठीक। तो हो गया, इसको भी अनुपात में बांट लीजिए तो छह अनुपात पांच हो जाएगा आपका, ठीक ना। तो बी अनुपात ए बी अनुपात सी आपको ज्ञात हो गया, तो ऐसे आपको अनुपात ज्ञात करना है यहाँ से जब भी परसेंट में दिया हो, ठीक। अब देखिए आगे हम कैसे करेंगे, अनुपात ज्ञात हो गया, आप क्या करेंगे, देखिए दोनों में आपका कॉमन है बी, दोनों में क्या है बी कॉमन है, आपको बताया हूं जब कॉमन हो तो आपको क्या करना है, बैलेंस करना है, बैलेंस करना है मतलब समान करना है, आपको पिछले वीडियो में बताया जा चुका है, आपको वहां से पता होगा, ठीक। तो क्या करते हैं, इसका गुणा इन दोनों के साथ और इसका गुणा इन दोनों के साथ कर देते हैं। तो देखिए छह के साथ इन दोनों का गुणा छह पंचे तीस, छह चक्को चौबीस हो जाएगा, पांच के साथ इन दोनों का गुणा तो पांच पच्चे पच्चीस हो जाएगा और छह पंचे तीस हो जाएगा, ठीक है ना। बी बी का मान दोनों में समान हो गया, आप लिख दीजिए आपका ए अनुपात बी अनुपात सी कितना आ गया, ए का मान तीस आ गया, बी का मान आपका चौबीस आ गया और सी का मान आपका पच्चीस आ गया। तो ए अनुपात बी अनुपात सी हमको प्राप्त हो गया। और कुल रुपया अपने को पता है तीन सौ पंचानवे रुपए है कुल, ठीक ना। और ए अनुपात बी अनुपात सी का मान ज्ञात हो गया। अब हम क्या करते हैं, तीनों को जोड़ देते हैं, ठीक ना, इन तीनों को जोड़ देते हैं, वो इसके बराबर है आपका, ठीक ना। तो कितना हो जाएगा, पाँच चार नौ हो जाएगा, जोड़ेंगे तो तीन दो पाँच, पाँच दो सात हो जाएगा आपका, हाँ पाँच दो सात हो जाएगा आपका।
यहाँ गलत लिख दिया क्या, देखिए ए का हिस्सा चौबीस है ना, बी का हिस्सा तीस, यहाँ उल्टा लिख दिया हूँ, ठीक ना। ए का हिस्सा आपका चौबीस हो जाएगा, बी का हिस्सा आपका तीस हो जाएगा, ठीक। तो जोड़ेंगे तो पाँच चार नौ, तीन दो पाँच दो सात हो जाएगा, अनुपात में उन्यासी हो गया, अनुपात उन्यासी का मान आपका तीन सौ पंचानवे दिया हुआ है। अब अनुपात एक का मान ज्ञात कर लीजिए तो आपका तीन सौ पंचानवे बट्टा में आपका उन्यासी हो जाएगा। ये कितने बार में जाएगा, तो देखिए आपका कितने में होता है, नौ पना पैंतालीस, पांच बार कीजिए, देखिए पांच बार करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ पना पैंतालीस बचा चार, नौ पाँच सत्ते पैंतीस, चार उनचालीस, जी हाँ पांच बार में चला जाएगा। अनुपात एक का मान कितना हो गया, पांच रुपए। अब आपके पास क्या पूछा है, ए का भाग पूछा है, तो ए का भाग आपका कितना है, चौबीस, ए का भाग चौबीस है, एक एक अनुपात बराबर पांच रुपए, तो अनुपात चौबीस बराबर क्या हो जाएगा, पांच गुणा चौबीस, ठीक ना, पांच गुणा चौबीस मतलब आपका चौबीस पंचे एक सौ बीस, एक सौ बीस रुपए हो जाएगा आपका ए का हिस्सा। चौबीस पंचे कितना होता है, एक सौ बीस, एक सौ बीस रुपए आपका हो जाएगा ए का हिस्सा। इस प्रकार आपका option number D correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी एक सौ बीस रुपए आपका इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना। तो ऐसे आप हल करेंगे ऐसे प्रश्नों को और समझेंगे, ठीक। तो देखिए ऐसे आपको हल करना है प्रश्नों को, ठीक ना। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न आपका। आपको बेसिक आने ही चाहिए इसके लिए, तभी आपको ये प्रश्न समझ में आएंगे, ठीक ना। बेसिक जानने के लिए आप मेरे पहले वीडियो को जाके देख सकते हैं अच्छे से, ठीक ना। Part 1 को link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अब आप playlist में जाएंगे तो फर्स्ट playlist में अभी आपको दिख जाएगा सीजी इंटरेस्ट एग्जाम, मतलब सीजी मैथ्स इंटरेस्ट एग्जाम, ठीक ना, करके छत्तीसगढ़ का प्रतियोगी परीक्षा का, ठीक। तो देखिए बीसवां प्रश्न है हमारा, ठीक ना, आज का। अभी हम देखते हैं बीसवां प्रश्न। बीसवां प्रश्न है आपका, चार पद समानुपात है। क्या बोल दिया, चार पद समानुपात है। पहला, दूसरा और चौथा पद क्रमशः चार, बाईस, तैंतीस है। तीसरा पद ज्ञात कीजिए। ध्यान से समझिए, आपके पास क्या बोल दिया, चार पद समानुपात में है। समानुपात मतलब चार पद समानुपात है, मतलब पहला और दूसरा अनुपात में है, तीसरा और चौथा अनुपात में है, बीच में समानुपात है, यही मतलब होता है, ठीक ना। देखिए पहला, दूसरा और चौथा पद दे दिया, ठीक ना। तो पहला पद यहाँ देखिए ये बीच में समानुपात है, उसके बाद फिर से अनुपात है, यही मतलब होता है समानुपात का। तो पहला पद आपका दे दिया गया है, देखिए पहला पद आपका चार दिया हुआ है, दूसरा पद आपका बाईस दिया हुआ है और चौथा पद आपका तैंतीस दिया हुआ है, ठीक ना। और तीसरा पद ज्ञात करना है, तो तीसरा पद हम मान लेते हैं एक्स है। ध्यान से देखिए यही मतलब है आपका, क्या बोल दिया कि पहला पहला दूसरा और चौथा पद, ठीक ना, चार, बाईस और तैंतीस है, तीसरा पद ज्ञात कीजिए, ठीक ना। तो ऐसे आप इसको लिख सकते हैं, तीसरा पद के जगह जिसको ज्ञात करना है उसके जगह एक्स लिख लिए। अब आप इसको डायरेक्ट हल कर, हल कर दीजिए, बाहर बाहर का गुणा, अंदर अंदर का गुणा, जैसे आपको बताया गया है। तो देखिए बाहर बाहर का गुणा कितना हो जाएगा, चार गुणा आपका तैंतीस हो जाएगा, बराबर बीच में कर दीजिए, अंदर अंदर का गुणा मतलब बाईस गुणा एक्स कर दीजिए, ठीक ना। अब एक्स का मान यहाँ से ज्ञात कर लीजिए आप, कितना आ जाएगा, चार गुणा तैंतीस हो गया आपका, बट्टे में बाईस हो जाएगा। अब आप इसको काट लीजिए, ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, ग्यारह तिया आपका तैंतीस हो जाएगा, दो एक कम दो हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा, कितना हो गया, तीन दूना छह, ठीक ना, तीन दूना छह, एक्स का मान कितना आ गया छह, एक्स का मान छह आ गया, मतलब आपका तीसरा पद क्या आ गया छह, तो छह आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, तीसरा पद आपका छह हो जाएगा। ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, छह इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना। तो ऐसे आप हल करेंगे ऐसे प्रश्न को, ठीक। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा, ये एकदम इजी प्रश्न है, ठीक ना। और आपके पास पूछे भी जाते हैं ऐसे प्रश्न, क्योंकि आपके पास समय कम रहता है, ठीक ना। कम समय में प्रश्नों को हल करना सीखिए, आपके लिए बेटर होगा, ठीक। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा इक्कीसवां प्रश्न, मध्यानुपात और तृतीय अनुपात के सूत्र का उपयोग करके, मध्यानुपात और तृतीय अनुपात के सूत्र का उपयोग करके बोल दिया, ठीक ना। आठ और बीस के बीच तृतीय अनुपात और तथा चार और नौ के बीच मध्य अनुपात का अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। ध्यान से देखिए, आपके पास कंफ्यूज नहीं होना है प्रश्न में। आपको पहले में क्या दिया है, पहले में दो पद दिया है और तीसरा पद ज्ञात करना है। क्या बोल दिया, मध्यानुपात और तृतीय अनुपात के सूत्र का उपयोग करके आठ और बीस के बीच तृतीय अनुपात, ठीक ना। आठ और बीस के बीच तृतीय अनुपात मतलब आठ और बीस दिया हुआ है, इसका तीसरा पद ज्ञात करना है, ठीक ना। मतलब यहाँ देखिए दो पद दिया हुआ है, तीसरा पद ज्ञात करना है। उसी के लिए मैंने आपको एक सूत्र बताया हुआ था, आपको याद होगा अभी, बी स्क्वायर बराबर ए सी, ये सूत्र आपको बताया हुआ मैं, ठीक ना। आगे बोल दिया आपका चार व नौ के बीच, चार व नौ के बीच क्या ज्ञात करना है आपको, मध्य अनुपात। चार व नौ के बीच मध्य अनुपात ज्ञात करना है, मतलब ये पहला पद है, ये तीसरा पद है, उसके बाद आपको मध्य अनुपात ज्ञात करना है। यहाँ आपको तृतीय अनुपात ज्ञात करना है, तृतीय अनुपात ज्ञात करना है, मतलब ये पहला पद है और ये दूसरा पद है, ठीक। अब मान इसमें रख दीजिए, देखिए क्या है आपका यहाँ पहला पद है, पहला पद यहाँ आपका आठ दिया हुआ है और आपका दूसरा पद बीस दिया हुआ है, तो मान रख लीजिए यहाँ तीसरा पद आपका ज्ञात हो जाएगा। सी बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ इसको इधर ले आइए तो आपका बी स्क्वायर बट्टा ए हो जाएगा। बी स्क्वायर का मान यहाँ कितना दिया हुआ है आपका बीस, बीस का स्क्वायर दिया हुआ है, बट्टे में ए दिया हुआ है, ए का मान कितना है आठ है, ठीक। तो इसको कर लीजिए आप, बीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार सौ, चार सौ बट्टा आठ हो जाएगा। इसको काट लीजिए आप तो कितना हो जाएगा आठ पंचे चालीस हो जाएगा और जीरो का जीरो, सी का मान कितना हो गया आपका चालीस, मतलब तृतीय पद यहाँ कितना निकल गया हमारा पचास, सॉरी, ठीक है, तृतीय पद हमारा पचास निकल गया। अब यहाँ मध्य पद ज्ञात कर लेते हैं, तो मध्य पद मतलब बी का मान ज्ञात करना है, ठीक ना। तो ए का मान कितना दिया हुआ है चार और सी का मान आपका नौ दिया हुआ है, ठीक। अब तृतीय पद ज्ञात कर लेते हैं, बी स्क्वायर बराबर ए सी, तो ए का मान चार दिया हुआ है, सी का मान नौ दिया हुआ है, ठीक ना। तो बी स्क्वायर बराबर नौ गुणा चार मतलब छत्तीस, बी स्क्वायर बराबर छत्तीस, तो बी बराबर आपका कितना आ जाएगा छह, क्योंकि ये छह का स्क्वायर होगा ना, ऐसे हो जाएगा बी स्क्वायर बराबर छह का स्क्वायर, तो बी बराबर आपका छह हो जाएगा। बी का मान छह, सी का मान पचास, मतलब तृतीय अनुपात पचास और मध्य अनुपात छह है आपका, ठीक। और किसका देखिए उन्हीं दोनों के बीच आपका अनुपात ज्ञात करना है, पढ़िए आप ध्यान से, तो के बीच के मध्यानुपात का अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक ना, मतलब इन दोनों का अनुपात ज्ञात करना है, मतलब पचास अनुपात छह इसको ज्ञात करना है, ठीक। तो ये पचास अनुपात छह हो जाएगा, या इसको काटेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, दो से दोनों को काट दीजिए, पच्चीस दूना पचास, तीन दूना छह, तो पच्चीस अनुपात तीन हो जाएगा ये, ठीक ना।
दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है पच्चीस अनुपात तीन। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पच्चीस अनुपात तीन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना। तो वैसे आपको केवल एक सूत्र याद रखना है और आपको दोनों सवालों को हल करना है, आपका सवाल हल हो जाएगा, ठीक ना। मात्र एक सूत्र से आपके सवाल हल हो जाएंगे, ठीक। चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न की ओर आपके, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न है हमारा और बाईसवां प्रश्न है आपका, बारह अठारह बीस के चतुर्थ अनुपात का पता लगाएं। बारह अठारह बीस के चतुर्थ अनुपात का पता लगाएं। ऐसा प्रश्न मैं आपको अभी ही पहले कुछ टाइम पहले दो तीन प्रश्न पहले करवा चुका हूं, ठीक ना। तो इस प्रश्न, ये प्रश्न आपका होमवर्क है। इस प्रश्न को आप हल करके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर, कमेंट करके इसका आंसर दीजिएगा कि एकदम सीधा सीधा प्रश्न है, सरल प्रश्न है, ठीक ना। ये ऐसे प्रश्न मैं करा चुका हूँ अभी, ठीक। तो इसको आप खुद से हल कीजिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा और तेईसवां प्रश्न है आज का अभी का, ठीक है। देखिए तेईसवां प्रश्न है, एक थैले में कुल छप्पन रुपए हैं, ठीक ना। कुल रुपया दे दिया छप्पन रुपए, एक थैला है जिसमें छप्पन रुपए हैं, जो एक रुपए पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में है। पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे वाले सिक्कों की संख्या से दोगुनी है तथा एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या से चार गुनी है। उस थैले में पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या क्या है? अब देखिए कुल पैसा यहाँ दे दिया है आपका, कुल रुपए दे दिया है छप्पन रुपए। कुल रुपए कितना है हमारा, छप्पन रुपए है। अब तीन प्रकार के सिक्के हैं, समझिएगा यहाँ सिक्के कितने हैं, तीन प्रकार के, एक रुपया, पाँच, पचास रुपये, पचास पैसे और पच्चीस पैसे, ठीक। तीन प्रकार के सिक्के हैं, एक रुपए, पचास पैसे और पच्चीस पैसे, ठीक ना। तीन प्रकार के सिक्के हैं, ठीक। अब देखिए तो हो गए आपके सिक्के हो गए ये तीन प्रकार के, ठीक ना। इसमें आपका क्या दिया हुआ है कि पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे वाले सिक्कों की संख्या से दोगुनी है, ठीक ना। पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी है, दोगुनी है पच्चीस पैसे वाले सिक्कों की संख्या से, मतलब पच्चीस रुपया वाला एक है तो पचास पच्चीस पैसा वाला एक है तो पचास पैसा वाला दो है। यही ना हुआ कि पच्चीस पैसे वाले पैसा मतलब सिक्का से पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या दुगुनी है, दुगुनी हो गया। आगे आपका वही बोल रहा है कि एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या से चार गुनी है, कौन, यही आपको बोल दिया, ठीक ना। पच्चीस पैसा वाला ही कि आपका एक रुपए वाले सिक्के की संख्या से चार गुनी है, ठीक ना। हाँ, एक रुपए वाले सिक्के की संख्या से चार गुनी है, ठीक, चार गुनी है, ध्यान से समझिए, चार गुनी है, कौन, पचास पैसे वाले सिक्के की संख्या, ठीक ना। एक मिनट, देखिए यहाँ ध्यान से समझिए, कंफ्यूज शायद कर रहा है ये प्रश्न, ठीक ना। प्रश्न हम ध्यान से और समझ लेते हैं एक बार, ठीक। कुल रुपए आपका छप्पन रुपए है, ठीक ना। यहाँ क्या बोला है आपका, पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे वाले सिक्कों की संख्या से दोगुनी है तथा एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या से चार गुनी है, ठीक ना। कौन है, पचास पैसे वाले रुपयों की संख्या लास्ट में क्या बोला, एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या से चार गुनी है, चार गुनी है, ठीक ना। पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या किससे, एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या से। तो एक रुपया वाला यदि एक है तो पचास पैसे वाला चार है। और उसी समय आपका बोल दिया कि पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे वाले सिक्कों की संख्या से दुगुनी है, ठीक ना। मतलब इसी में आपका पच्चीस पैसा वाला सिक्का का संख्या दो है, एक रुपया वाला एक है तो पचास पैसा वाला चार है और पच्चीस पैसा वाला दो है। ये बोल दिया आपका अनुपात के रूप में, ठीक। तो ये हो गया अनुपात, ठीक ना। ये किसका अनुपात हो गया आपका, सिक्कों का, सिक्कों की संख्या हो गया, किसकी, सिक्कों की संख्या। यदि एक ही सिक्का होता है यहाँ तो हम क्या करते हैं, सभी को जोड़ देते हैं, फिर इससे भाग दे देते हैं, एक अनुपात का मान ज्ञात हो जाता, पता हो जाता। लेकिन यहाँ देखिए आपका एक रुपया, पचास पैसा, पच्चीस पैसा अलग अलग प्रकार के सिक्के हैं, तो ऐसे नहीं करना है। तो कैसे करना है देखिए यहाँ, ठीक ना, क्या बोल दिया आपका, ये तो बता दिया गया है, ठीक। अब हम इसको मूल्य में चेंज कर लेते हैं, किसमें, मूल्य में, मतलब कितने रुपए हो गए। तो एक रुपए वाला एक सिक्का तो कितने हो गए आपका, एक रुपए हो गया है। एक रुपए वाला एक सिक्का मतलब एक रुपया हो गया। पचास पैसा वाला चार सिक्का, अब आपको पता होगा कि पचास रुपया वाले दो सिक्के जो होते हैं आपके, पचास रुपये पैसा प्लस पचास पैसा बराबर सौ पैसा होता है, और यही सौ पैसा बराबर एक रुपया होता है, ठीक ना। मतलब पचास पैसा वाले दो सिक्के एक रुपए के बराबर होते हैं, और यहाँ कितने हैं, चार सिक्के हैं। पचास पैसे वाले कितने सिक्के हैं, चार सिक्के हैं, तो कितने रुपए के बराबर हो गए, दो रुपए के बराबर हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, दो रुपए के बराबर हो जाएंगे ना, दो रुपए के बराबर। पचास पैसे वाले चार सिक्के तो आपके पचास चक्को दो सौ, दो सौ पैसे के बराबर, दो सौ पैसे मतलब दो रुपए के बराबर, दो रुपए के बराबर हो जाएंगे आपके, ठीक ना। तो ये आपका चार, इसको गुणा करेंगे तो आपका निकल जाएगा मूल्य। मूल्य यहाँ ज्ञात करना है तब आपके पास टोटल ज्ञात होगा आगे, ठीक ना। अब पच्चीस पैसे वाले कितने हो जाएंगे, तो पच्चीस पैसे वाले आपके क्या हैं, दो, दो सिक्के हैं, और आपको पता होगा पच्चीस चक्को सौ, मतलब चार पैसे, जब पच्चीस पैसे वाले चार सिक्के होंगे तो एक रुपए के बराबर होगा। चार सिक्के होंगे पच्चीस पैसे वाले तो एक रुपए के बराबर होगा। जब दो सिक्के हैं तो किसके बराबर होगा, आधा रुपए के बराबर। आधा रुपए मतलब जी पचास पैसे के बराबर या फिर एक बट्टा दो रुपए के बराबर, ठीक ना। पच्चीस पैसे वाले दो सिक्के हैं तो एक बट्टा दो रुपए के बराबर हो जाएगा आपका, ठीक ना। पच्चीस पैसे वाले जब दो सिक्के हैं तो एक बट्टा दो रुपए के बराबर हो जाएगा, ठीक। अब आप इसको हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक ना। तो देखिए इसको क्या करेंगे, अब इन तीनों को जोड़ देंगे तो कुल रुपया यहाँ दिया हुआ है उसी वही निकल जाएगा हमारा। तो इन तीनों को, क्योंकि हमने समान रुपए में तीनों को बांट दिया है, अब इन तीनों को जोड़ देते हैं तो एक प्लस दो प्लस आपका हो जाएगा एक बट्टा दो, ठीक ना। ये हो जाएगा बराबर आपका छप्पन रुपया है। इसको जोड़ लीजिए, आपका कितना हो जाएगा, है देखिए इन दोनों, इसका इन दोनों से गुणा हो जाएगा, इधर जाके ये गुणा में चला जाएगा, ठीक। दो एक कम दो, दो दूना चार, ठीक, दो एक कम दो, दो दूना चार और एक बराबर हो जाएगा छप्पन गुणा में दो हो जाएगा आपका, ठीक। चार दो छह और एक सात हो जाएगा यहाँ, मतलब अनुपात में है ना ये अनुपात, अनुपात सात बराबर हो जाएगा छप्पन गुणा दो, तो अनुपात एक का मान कितना आ जाएगा आपका? छप्पन गुणा दो बट्टे में यहाँ सात हो जाएगा, ठीक। इसको काट लीजिए आपका, सात एकम सात, सात अट्ठे छप्पन, आठ गुणा दो मतलब सोलह। अनुपात एक का मान कितना हो गया? सोलह। अनुपात एक का मान सोलह हो गया तो आपके प, किसका पूछा है? पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या पूछा है। पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी है? चार अनुपात के बराबर। पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या चार अनुपात के बराबर। अनुपात एक का मान सोलह है तो अनुपात चार का मान कितना हो जाएगा? सोलह गुणा चार हो जाएगा। अनुपात चार का मान सोलह गुणा चार मतलब चौसठ। चौसठ सिक्के हो जाएंगे आपके पचास पैसे के, ठीक ना। पचास पैसे के कितने सिक्के हो गए? पचास पैसे के आपके चौसठ सिक्के हो गए। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चौसठ सिक्के। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर और सही आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक। चलिए अब हम देखते हैं चौबीसवां प्रश्न, ठीक ना। तो चौबीसवां प्रश्न है आपका, आपका ठीक ना, इसमें भी पैसे वाला है। देखिए आपका रमेश के पास पचास पैसे रुपए एक और रुपए पांच के सिक्के क्रमशः दो अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में है। उसके पास कुल रकम एक सौ सोलह है, उसके पास पचास पैसे के कितने सिक्के हैं, ठीक ना। कुल रुपए यहाँ दे दिया है आपका, कुल रुपए कितना है? एक सौ सोलह रुपए। कुल रुपए कितना है? एक सौ सोलह रुपए। अब यहाँ बोल दिया आपका कि पचास पैसे, पचास पैसे एक रुपए व पांच रुपए, ठीक ना। पचास पैसे एक रुपए और पांच रुपए के सिक्कों का अनुपात आपका दे दिया है। और उसमें हम क्या किए, इसके पिछले वाले प्रश्न में अनुपात हमने ज्ञात किया, ठीक है ना। अनुपात हमको ज्ञात किया, हमको दोगुना तिगुना बताया था, तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड वाला था, ये तो डायरेक्ट आपका दे दिया है, ठीक ना। तो समझिएगा प्रश्न को, ये अनुपात दे दिया गया है। ये आपका क्या है? सिक्कों की संख्या है। अनुपात का मतलब क्या हुआ? सिक्कों की संख्या। इसको हम मूल्य में चेंज करेंगे। पहले क्या करेंगे? पहले हम मूल्य में चेंज करेंगे, उसके बाद ही हम सवाल को हल करेंगे। जब भी आपके पास सिक्के दिए हों, एक रुपए, दो रुपए, दस रुपए, पचास पैसे, पच्चीस पैसे, किसी के भी सिक्के दिए हों, आपको मूल्य में चेंज करने के बाद ही हल करना है, ठीक ना। तो देखिए मूल्य में हम कैसे चेंज करेंगे। देखिए पचास पैसे के कितने सिक्के एक रुपए के बराबर? दो सिक्के। पचास पैसे के टोटल कितने सिक्के हैं? दो सिक्के। तो कितने हो गए आपके? एक रुपए हो गए। पचास पैसे के दो सिक्के कितने हो जाएंगे आपके? एक रुपए के बराबर हो जाएंगे, क्योंकि पचास दूना सौ, सौ पैसा, सौ पैसा बराबर एक रुपया के बराबर। एक रुपए के तीन सिक्के, एक रुपए के तीन सिक्के कितने रुपए के बराबर हो जाएंगे? तीन रुपए के बराबर। एक रुपए के तीन सिक्के तीन रुपए के बराबर हो जाएंगे, ठीक ना। और पांच रुपए के पांच सिक्के, ठीक ना, पांच रुपए के पांच सिक्के किसके बराबर हो जाएंगे? पांच रुपया के पांच सिक्के हैं आपके पास, तो पांच पचे पच्चीस रुपए के बराबर हो जाएंगे। किसके बराबर हो जाएंगे? पच्चीस रुपए के बराबर हो जाएंगे। पांच रुपए के पांच सिक्के पच्चीस रुपए के बराबर हो जाएंगे। अब देखिए मूल्य हमको ज्ञात हो गया रुपया में, ठीक ना, मतलब एक ही रेट से एक ही इकाई में ज्ञात हो गया हमको रुपए में मूल्य। जब एक ही चीज में ज्ञात हो जाए आपको रुपए में मूल्य, तो बस इन तीनों को जोड़ दीजिए और इससे देख लीजिए अनुपात का मान कितना आ रहा है। तीन और एक चार हो जाएगा, पच्चीस और चार उनतीस हो जाएगा। कुल अनुपात में आपका कुल अनुपात आपका उनतीस हो जाएगा। उनतीस अनुपात बराबर दिया है एक सौ सोलह रुपए, यही दिया हुआ है आपका कि उनतीस अनुपात बराबर एक सौ सोलह रुपए। हमको ज्ञात कर, पहले एक अनुपात का मान ज्ञात कर लेते हैं, तो एक सौ सोलह बट्टा में उनतीस हो जाएगा आपका। काट देंगे कितने बार में जाएगा, नौ चक्को छत्तीस, ठीक ना। यहाँ चार बार पढ़ेंगे तो देखिए आपका इकाई अंक छह आ जाएगा। पढ़ के ट्राई कर लेते हैं, नौ चक्को छत्तीस हो जाएगा, छह हासिल तीन, चार दूना आठ तीन ग्यारह, जी हाँ चार बार में पूरी तरह से चला जाएगा यह भाग, ठीक। तो अनुपात एक का मान चार रुपया मतलब चार सिक्के हो जाएंगे, अनुपात एक बराबर चार। तो जब अनुपात एक बराबर चार हो गया आपका, ठीक ना, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करनी है, तो पचास पैसे का अनुपात कितना है, यहाँ देखिए पचास पैसे का अनुपात दो है, पचास पैसे का अनुपात कितना है, दो है। अनुपात एक का मान चार हो गया तो अनुपात दो का मान कितना हो जाएगा, चार गुणा दो हो जाएगा, मतलब आठ हो जाएगा। अनुपात दो का मान कितना हो जाएगा, आठ। यही आठ है आपके पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या, मतलब यही हो जाएगा आपका आंसर। पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या पूछा है तो आठ है पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या, तो इसमें आपका option number D correct answer हो जाएगा आठ, ठीक ना। पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी है, आठ है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न और अंतिम प्रश्न है आज का, ठीक ना। टाइम तो ज्यादा हो गया, मैं इतना सोचा नहीं था हो जाएगा, ठीक ना। थोड़ा सवाल आपके थोड़े उटपटांग थे क्योंकि हार्ड लेवल है, तीसरा पार्ट है, तो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड तो होंगे ही प्रश्न, तभी तो आपके दिमाग में धंसेगा, ठीक ना। और इजी इजी सवाल थोड़ी पूछेगा आपसे एग्जामिनर, ठीक ना। तो देखिए लास्ट प्रश्न है आपका पच्चीसवां प्रश्न। एक पर्स में चार सौ पचपन रुपए हैं, क्या बोल दिया, एक पर्स में चार सौ पचपन रुपए हैं, जिसमें एक रुपए, दो रुपए तथा पांच रुपए के सिक्के क्रमशः दो अनुपात चार अनुपात पांच के अनुपात में है। पर्स में दो रुपए के सिक्कों की संख्या कितनी है, ठीक ना। बस इससे पहले जैसा प्रश्न था वही प्रश्न है आपका, बस थोड़ा चेंज कर दिया गया है, ठीक ना। पर्स डाल दिया गया है। पर्स में कुल कितने रुपए हैं, ध्यान से पढ़िए आपका। पर्स में कुल कितने रुपए हैं, कुल रुपए हैं आपके चार सौ पचपन रुपए। पर्स में आपके चार सौ पचपन रुपए हैं, ठीक, टोटल चार सौ पचपन रुपए हो गए। अब बोल दिया आपका एक रुपए, ठीक ना, एक रुपए, फिर अनुपात दो रुपए, ठीक ना, फिर आपका अनुपात पांच रुपए, एक रुपए, दो रुपए और पांच रुपए, इन तीन प्रकार के सिक्के आपके रखे हुए हैं। एक रुपए, दो रुपए और पांच रुपए के सिक्के रखे हुए हैं। कितने अनुपात में है आपके, दो अनुपात चार अनुपात पांच, इन तीन प्रकार के अनुपात में रखे हुए हैं। दो अनुपात चार अनुपात पांच, इन तीन प्रकार के अनुपात में रखे हुए हैं, ठीक ना। मतलब ये आपके हो गए सिक्कों की संख्या, सिक्कों की संख्या नहीं, ये सिक्के हो गए इस अनुपात में आपके रखे हुए हैं, ठीक ना, सिक्के। अब आपके पास क्या करना है इसको मैंने बता दिया है आपको कि पहले मूल्य में चेंज कर दीजिए। मैं बताया हूं जब भी आपके पास सिक्का दिया हो और सिक्कों की संख्या पूछा हो, ठीक ना, सिक्कों की संख्या पूछा हो तो पहले आप मूल्य में चेंज कर दीजिए। तो एक रुपए के दो सिक्के हैं तो कितने रुपए हो जाएंगे, दो रुपए हो जाएंगे। एक रुपए के दो सिक्के मतलब दो रुपए।
दो रुपए के चार सिक्के मतलब आठ रुपए, दो रुपए के चार सिक्के मतलब दो चक्को आठ, तो आठ रुपए हो जाएंगे। उसी प्रकार पांच रुपए के पांच सिक्के मतलब पच्चीस रुपए के बराबर हो जाएगा। पांच रुपए के पांच सिक्के, पांच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस रुपए के बराबर हो जाएगा। अब इन तीनों को जोड़ लीजिए, कुल रुपया उतने के बराबर है, ठीक ना, उतने अनुपात के। तो तीनों को जोड़िए, आठ दो दस, दस में पच्चीस जोड़े आपका पैंतीस हो गया। अनुपात पैंतीस का मान कितना हो गया आपका चार सौ पचपन। अनुपात पैंतीस का मान कितना हो गया आपका पांच सौ पचपन हो गया अनुपात पैंतीस का मान, ठीक ना। अनुपात पैंतीस का मान आपका हो गया पांच सौ पचपन। तो अनुपात एक का मान ज्ञात कर लीजिए, यहाँ चार सौ पचपन बट्टे में यहाँ पैंतीस कर लीजिए। अब कितने बार में आएगा ये आपके, ठीक ना। तो देखिए आपका कितने बार में आएगा, ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह तिया तैंतीस नहीं आएगा, तैंतीस दाम साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ में आपका जाएगा साढ़े तीन सौ, एक सौ पाँच, पैंतीस या एक सौ पाँच, तेरह बार में, ठीक ना। तेरह बार में आएगा शायद, तेरह बार गुणा कर लेते हैं, तेरह पच्चीस आपका पैंसठ हो गया, ठीक ना, तेरह तिया उनचालीस, छह पैंतालीस। जी हाँ, देखिए अनुपात एक का मान तेरह आ जाएगा, पैंतीस से इसको भाग दीजिए आपका तेरह बार में पूरी तरह से चला जाएगा, है ना। तो अनुपात एक का मान आपका तेरह आ गया। जब अनुपात एक का मान तेरह आया, हमको क्या ज्ञात करना है, दो रुपए के सिक्कों की संख्या, दो रुपए के सिक्कों की संख्या ज्ञात करनी है। दो रुपए के कितने सिक्के हैं, कितने अनुपात में है, चार अनुपात में। तो अनुपात एक का मान तेरह सिक्के, तो अनुपात चार का मान कितना हो जाएगा, तेरह गुणा चार, तेरह गुणा चार मतलब तेरह चक्को बावन सिक्के कितने हो जाएंगे, बावन सिक्के हो जाएंगे दो रुपए के, ठीक ना। दिया हुआ है क्या, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बावन सिक्के, ठीक। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बावन सिक्के हो जाएंगे दो रुपए के, ठीक ना। तो वैसे आप सवालों को हल करेंगे, जब भी आपके पास सिक्का वाला सवाल पूछे आप जरूर से जरूर उसको मूल्य में चेंज कर लीजिए, उसके बाद ही आप इसको हल कीजिए, ठीक। तो ये थे आज के हमारे प्रश्न, ठीक ना। आज का ये पार्ट थ्री अनुपात समानुपात का समाप्त हुआ, ठीक ना। मतलब अनुपात समानुपात टॉपिक आज से आपका समाप्त हो जाता है, तीन पार्ट में आपको कराया गया, ठीक ना। तो तीनों पार्ट आप देख लीजिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब आप कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। यदि ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।